आप सबको नमश्कार दिल्ली में करोना की स्थिती के मद्दे नजर कुछ एहम निर्ने लिए गए हैं पहला तो ये की कुछ दिन पहले कुछ हफते पहले दिल्ली में करोना की स्थिती में जब सुधार हुआ था तो दिल्ली सरकार ने केंद्र सरकार के निर्देशों को मद्दे नजर रखते हुए और जो केंद्र सरकार की गाइड लाइनス थी उसके मताबिक दिल्ली में शादियों में 50 से बढ़ा के 200 तक की संख्या ंलाओ की थी कि 200 तक लोगों के शामिल होना अलाओ किया गया था लोगों को शादियों में केवल 250 लोग एलाउड होंगे और ये निरने मैंने LG साथ की अप्रूवल के लिए अभी सुबह सुबह भेजा है मैं उमीद करता हूँ कि उनकी जल्दी अप्रूवल आ जाएगी दूसरा हमने देखा कि कुछ बाजारों में दिवाली के समय काफी ज़्यादा ना तो लोग मास्क पहन रहे थे ना सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे थे जिसकी वज़े से कोरोना बहुत ज़्यादा फैलने करोना बहुत ज़्यादा फैला तो एक प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा जा रहा है कि केंद्र सरकार ने पिछली बार जो गाइडलाइंस जारी किये थे उसमें उन्होंने कहा था कि कोई भी रज्य सरकार अगर किसी भी लोकल लेवल पे छोटे लेवल पे भी अगर कहीं कोई लॉकडाउन लगाना चाहती है तो उसे केंद्र सरकार की परमेशन लेनी पड़ेगी तो एक जनरल प्रस्ताव केंद्र सरकार की अप्रूवल के लिए भेजा जा रहा है कि अगर कहीं पे अब दिवाली खतम हो गई है हम उमीद करते हैं कि बाजारों के अंदर जो इतन हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का पालन नहीं किया जा रहा और वो एरिया एक तरह से लोकल कोरोना होट स्पॉट बन सकता है तो उस वहां पे बाजार को कुछ दिनों के लिए एहतियात के तौर पे बंद करने की इजाजत दिल्ली सरकार को दी जाए ऐसा आपकी परमिशन के लिए अभी लिग दिया है हम सब लोग आप देख रहे हैं कि किस तरह से सारी सरकारें मिलके करोना की स्थिति को काबू करने की कोशिश कर रही हैं केंदर सरकार का मैं खास तोर से शुक्रियादा करता हूं कि इस कठिन परिस्थिति में केंदर सरकार ने दिली वालों की मदद की है और सबसे बड़ी मदद है कि जो उन्होंने साथ सो आईसी उ बेड्स और जल्द से जल्द बढ़ाने का उन्होंने आश्वासन दिया है इससे सबसे ज़दा हमें लाब होगा क्योंकि इसके लिए केंदर सरकार ने आगे बढ़के हमें मैंने एक हफ़ते पहले चिख़ी भी लिखी थी केंदर सरकार को कि हमें तुरन टाइसी बेट केंदर सरकार को केंदर ने इसको सरकारात्मत तरुर हमारे को वह किया। इसके लिए मैं पर्टिकुलर्ली शुक्रियादा करता हूँ इस वक्त सारी सरकारें, केंदर सरकार, दिली सरकार, सारी एजनसी, डियार डियो, आईसीमर, सब गेम्स वगरा, सब लोग मिलके पूरी कोशिश कर रहे हैं, डबल एफर्ट्स कर रहे हैं अपने कोरोनों की स्थितिक को काबू पाने के लिए, लेकिन ये तब तक नहीं ठीक हो सकते ही, जब तक हम सब लोग आप जब तक एहतियात नहीं बरतेंगे, मेरी आप से हाथ जोड के विंती है कि आप ये कोई किसी की किसी और के लिए नहीं मांग रहे हैं, आप ही के स्वास्त के लिए, आप की जिंदगी के लिए, आप के परिवार के लिए, आप से अपील कर किसी को नहीं देखता करोना, ना गरीब को देखता, ना अमीर को देखता, ना इसको देखता, ना उसको देखता, किसी को भी कभी भी हो सकता है, और अगर बिगड़ जाए तो खतरनाक हो सकता है, तो फिर से मैं हाजोड के सबसे अपील करता हूं कि आप प्लीज, प्लीज, प का का पालन की जिए और मास्क जरूर से पहले हैं नमस्कार